हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्क्रीत से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आप तक महुचाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महत्वपूर्ण जानकारियों का आनंद उठाइए काशी पंचांग के अनुसार आज दिनांग 10 सितंबर 2021 दिन शुक्रवार है शक समबत 1943 विक्रम समबत 2078 आज भाद्रपतमास के शुक्लपक्स की चतुर्तिती थी रात में 12 बचकर 12 मिनट तक रहेगी उसके बाद पंचमीतिती रहेगी नक्सत्र चित्रा दिन में 4 बचकर 1 मिनट तक है उसके बाद स्वाती नक्सत्र है सुर्योदय 5 बचकर 49 मिनट पर होगा जबकि सुर्यास्थ 6 बचकर 11 मिनट पर होगा आज दिन में 1 बचकर 13 मिनट से रात 12 बचकर 12 मिनट तक भद्रा है अलाकि ये भद्रा पाताल में है इसलिए भद्रा के कारण शुबकारे में कोई बाधा नहीं है लेकिन आज रिक्तातिती होने के कारण शुबकारे के लिए मुहोर्त नहीं है आज वैनाई की सिध्धिविनायक वरद श्री गणेश चतुर्थी वरत है वैसे तो हर महीने के शुकलपक्स और कृष्णपक्स की चतुर्थी को भगवान गणेश की विशेश पूजार्चना की जाती है लेकिन भाध्रपद महीने के शुकलपक्स की चतुर्थी का विशेश ही महत्व है इस दिन से ही दस दीनों तक यानी अनंत चतुरदशी तक चलने वाला गड़ेश उस्व प्रारंब होता है गड़ेश उस्व का पहला दिन भगवान गड़ेश के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है महाराश्र तेलंगाना, गुजरात, करनाटक, तमिलनाडु, आंद्रप्रदेश, केरल, गोवा, ओडिशा, मद्धप्रदेश और चत्तीस गड़ में ये तेवहार बड़ी धूम धाम से मनाया जाता है विशेश कर महाराश्र में इस तेवहार की धूम तो देखते ही बनती है सारवजनिक स्थानों के साथ-साथ घर में भगवान गड़ेश की प्रतिमा की स्थापना की जाती है लोगपुरिशद्धा और रास्था के साथ विदीविधान पुरवक भगवान गणेश की पुजा करते हैं इस दोरान कई रंगारंग कार्यक्रमों का भी आयोजन होता है आज धेलहिया चौत भी अपने पारंपरिक रूप से मनाई जाएगी आज के दिन चंद्रमा को देखने से कलंक लग जाता है इसलिए यदि अनचाहे अनजाने चंद्रमा दिखी जाए तो इस मंतर का जब करना चाहिए तथा स्यमंतक मड़ी की कथा सुनकर दोश शान्ति कर लेनी चाहिए आज शुक्रवार है और शुक्रवार के दिन पश्चिम दिखा की यात्रा नहीं करनी चाहिए शुक्रवार को घर से निकलने से पहले दही या दही से बनापदार्थ खाना चाहिए तो ये थाज का पंचांग धर्मा और संस्क्रीत से जुड़ी महत्तो पुर्ण जानकारियों के लिए देखते रहिए हमारा यूटूब चैनल ग्रह गोचर